ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल Bhakti Ki Murti में स्वागत है। आज मैं हनुमान जी की कहानी लेकर आई हूँ। एक ऐसा मंदिर जहाँ हनुमान जी को नारी रूप में पूजते हैं। एक ऐसा मंदिर जहाँ हनुमान जी को स्त्री रूप में पूजा जाता है। chattisgarh ke प्रसिद्ध शहर बिलासपुर से 25 किलोमीटर दूर रतनपुर में यह मंदिर स्थित है। इस मंदिर का नाम है girijabandh hanuman mandir। यहाँ हनुमान जी की प्रतिमा एक नारी के रूप में है। यह मान्यता दस हजार साल पुरानी है। कहा जाता है कि हनुमान जी का स्त्री रूप में पूजा होना एक कथा का परिणाम है। पौराणिक काल की बात है कि एक दिन रतनपुर के राजा पृथ्वी देवजू, जिन्हें एक शारीरिक कोढ़ हो गया था, इस वजह से वे बहुत उदास रहने लगे क्योंकि वे कोई काम नहीं कर पाते थे। उदासी में बैठे बैठे राजा को नींद आ गई। उसी समय उन्होंने एक सपना देखा जिसमें उन्हें एक ऐसे रूप के दर्शन हुए जो है ही नहीं थे। उन्होंने बजरंग बली को स्त्री के रूप में देखा। वे लंगूर की तरह दिख रहे थे। उनके पूंछ नहीं थी। उनके एक हाथ में लड्डू से भरे थाल थे और दूसरे हाथ में राम की मुद्रा। कानों में भव्य कुंडल और माथे पर सुंदर मुकुटमाला शोभायमान थी। उन्हें देखकर राजा आश्चर्यचकित रह गए। हनुमान जी ने राजा को एक बात कही कि हे राजन, मैं तेरी भक्ति भावना से अत्यंत प्रसन्न हूँ और मैं तुम्हारा कष्ट अवश्य दूर करूंगा। हे राजन, तुम एक मंदिर बनवाओ और उसमें मेरी मूर्ति लगाओ और मंदिर के पीछे एक तालाब भी बनवाओ जिसमें तुम मेरी विधि पूर्वक पूजा करते हुए स्नान करना। इससे तुम्हारे शरीर का कोढ़ ठीक हो जाएगा। नींद खुलते ही राजा ने गिरिजाबंद में वैसा ही मंदिर बनवाया और फिर सोचा कि मूर्ति को कहाँ से लाया जाए। राजा इसी सोच से परेशान थे कि हनुमान जी ने सपने में दर्शन दिए और कहा, माँ महामाया के कुंड में मेरी मूर्ति रखी हुई है, उस मूर्ति को लाकर स्थापित करा दे। अगले दिन राजा अपने परिवार वालों के साथ महामाया मंदिर गए तो वहां मूर्ति को बहुत ढूंढा, लेकिन मूर्ति नहीं मिली। तब राजा परेशान होकर अपने कक्ष में सो गए। तो फिर हनुमान राजा के सपने में आए और बोले कि हे राजन, तू हार मत मान, मैं वही हूँ, तुमने ठीक से नहीं देखा। उस मंदिर में जहाँ लोग स्नान करते हैं उसी में मेरी मूर्ति है। राजा को मूर्ति मिल गई। उसने जैसा भगवान ने कहा था वैसा ही किया। यह मूर्ति दक्षिणामुखी है। इसमें हनुमान जी को रावण के पुत्र अभि अहिरावण का वध करते हुए दिखाया गया है। हनुमान जी के बाएं पैर के नीचे अहिरावण और दाएं पैर के नीचे कसाई दबा हुआ है और हनुमान जी के कंधों पर राम लक्ष्मण बैठे हुए हैं। उनके एक हाथ में माला और दूसरे हाथ में लड्डू से भरी थाली है। यदि आपको मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें।